Welcome to current affairs. स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर के क्लास में current affairs के चैनल पर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। आप कर सकते हैं हमें फॉलो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर डेली अपडेट्स के लिए। आप कर, को करना है इस वीडियो का लाइक और शेयर अपने दोस्तों और व्हाट्सएप ग्रुप्स में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, सेबी अप्रूव्ड, सेबी मतलब stock exchange board of India, S E B I. SEBI approved the Singapore stock exchange and national stock exchange of India to limited operate jointly in dash. SEBI ने सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज और national stock exchange of India limit limited को संयुक्त रूप से संचालित करने के लिए मंजूरी दे दी है। कहाँ पर? तो ये कहाँ पर मंजूरी दी गई है? ये मंजूरी दी गई है गांधीनगर, गुजरात में। ठीक है, तो सेबी जो कि रेगुलेटरी बॉडी है सेंसेक्स की बेसिकली, तो ये देखती है, ये मॉनिटर करती है कि कौन सा सेंसेक्स हमारे इंडिया में काम कर रहा है, कैसे काम कर रहा है, कौन सी कंपनी लिस्टेड है, कौन सी अंडर 500 फॉर्च्यून 500 में है, कौन सी महारत्ना में है, इस तरीके की चीज़ों को सेबी ही जो है वो रेगुलेट करता है, सेबी ही जो है वो मॉनिटर करता है। तो सेबी ने अब stock exchange board of stock national stock exchange, जिसको एनएसई भी कहा जाता है। देखिए हमारे कंट्री में दो तरह के स्टॉक एक्सचेंज हैं, जिनमें एक है SEBI, stock exchange board of India, that is a board of India. एक तो ये रेगुलेट करता है, ठीक है, ये स्टॉक एक्सचेंज नहीं है, बट ये क्या है आपका, ये जो स्टॉक एक्सचेंज हैं उनको जो है वो मॉनिटर करता है, उनके गतिविधियों पर नज़र रखता है। दो स्टॉक एक्सचेंजेस जो हमारे कंट्री में हैं, that is BSE Bombay stock exchange, NSE national stock exchange. इन दोनों का I am sure आपने नाम सुना होगा अगर आप पेपर पढ़ते हैं तो। तो बेसिकली नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी कि एनएसई को सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज के साथ काम करने के लिए परमिशन जो है वो मिल गई है। वो परमिशन मिली है आपकी गांधीनगर में। सेबी ने गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस और टेक सिटी गांधीनगर में संयुक्त रूप से संचालित करने के लिए Singapore stock exchange and national stock exchange of India private limited को मंजूरी दे दी है। दोनों संस्थाएं NSE international financial service centre IFSC SGX connect नामक एक ट्रेंडिंग से नया प्लेटफॉर्म बनाएंगी। NSE IFSC Nifty Sensex derivative of Nifty के 50 घटक सिंगल स्टॉक डेरिवेटिव व्यापार को अनुमानित भी करेगा। एक और है निफ्टी, ठीक है, तो नेशनल निफ्टी मीन्स फिफ्टी, फर्स्ट फिफ्टी को कहा जाता है बेसिकली। जो एनएसई में पहले 50 कंपनी जो लिस्टेड हैं, that is निफ्टी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. What was the theme of twenty second national conference on e governance N C E G twenty nineteen? E governance N C E G के दो हज़ार उन्नीस पर बाईसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का विषय क्या था? तो ये विषय जो था वो था digital India success to exchange. E governance N C E G दो हज़ार उन्नीस पर बाईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन आठ नौ दो दो हज़ार उन्नीस को मेघालय शिलोंग में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन का विषय डिजिटल इंडिया सफलता के लिए उत्कृष्टता था। सम्मेलन नई सरकार के डीआरपीजी के 100 दिनों के पहले पहल का हिस्सा है। यह पहली बार है जब देश पूर्वोत्तर में इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. The UN's humanitarian agency said that malaria has killed more than 1800 people in dash in 2019. संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी ने कहा है कि मलेरिया ने 2019 में डैश में 1800 से अधिक लोगों को मार चुका है। तो ये मौतें जो हुई हैं वो हुई हैं बुरुंदी में, ठीक है। सो यूएन के मानवीय एजेंसी ने कहा है कि 2019 में बुरुंदी में मलेरिया ने 1800 से अधिक लोगों की जान ले ली। इसकी नवीनतम स्थिति रिपोर्ट के अनुसार 2019 में बुरुंदी में 5.7 मिलियन मलेरिया के मामले दर्ज किए गए हैं, जो कि लगभग पूरी आबादी के बराबर है। बुरुंदी कैप बुरुंदी का कैपिटल गितेगा है, जो वहाँ की मुद्रा है वो है बुरुंदियन फ्रैंक। वो अफ्रीका महाद्वीप में है और मलेरिया एक प्लास्मोडियम परजीवी होने वाला रोग है जो संक्रमित मच्छरों के काटने से होता है। मलेरिया कैसे होता है वो हम सबको पता ही होगा, नहीं पता है तो बेसिकली ये होता है कि फीमेल मादा मच्छर होती हैं एनोफिलिस, जो कि मलेरिया के जो जीव होते हैं जिसको प्लास्मोडियम पैरासाइट कहते हैं, उसको कैरी करती है। बेसिकली मच्छर खुद भी इन्फेक्टेड होता है मलेरिया से, ठीक है। और वो आकर के जब किसी इंसान को काटता है तो उसके ब्लड में वो प्लास्मोडियम को छोड़ देता है, पैरासाइटिक प्लास्मोडियम को छोड़ देता है, और इसी के वही जो है प्लास्मोडियम हमारे बॉडी में ग्रो होने लगता है और हमें मलेरिया हो जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where will the seventh Indian Bangladesh home minister level bilateral talks will be held on August 2019? August 2019 में सातवें भारतीय बांग्लादेश गृह मंत्री स्तर की द्विपक्षीय वार्ता कहाँ होगी? तो ये वार्ता होगी नई दिल्ली में। बांग्लादेश के गृह मंत्री असदुज्जमां खां अगस्त 2019 में शुरू होने वाली सातवीं भारतीय बांग्लादेश गृह मंत्री स्तर की द्विपक्षीय वार्ता में भाग लेने के लिए दिल्ली की तीन दिवसीय यात्रा पर ढाका से रवाना हो चुके हैं। बातचीत के दौरान चर्चा के लिए सीमा पार सुरक्षा, सीमा पार तस्करी, सीमा प्रबंधन जैसे मुद्दों के आने की संभावना है।
शेख हसीना बांग्लादेश की पीएम है, जबकि बांग्लादेशी ताक यहाँ की मुद्रा है। बेसिकली शेख हसीना जो है यहाँ की पीएम है और टाका जिसको कहते हैं that is the currency of Bangladesh. चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Asian Development Bank has approved USD 200 million loans for improving road infrastructure in 34 districts in August 2019 in dash, है ना। एशिया विश्व विकास BANK ने अगस्त 2019 में डैश के 34 जिलों की सड़क को बुनियादी ढांचों में सुधार करने के लिए 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर की ऋण की मंजूरी दे दी है। सो ये मंजूरी दी गई है महाराष्ट्र को। महाराष्ट्र के 34 जिलों के जो रोड्स हैं उनको सही किए जाएंगे, दुरुस्त किए जाएंगे, बनाए जाएंगे अगर नहीं है तो। So Union Development Bank ADB, sorry Asian Development Bank ADB ने महाराष्ट्र के 34 जिलों में सड़क के बुनियादी ढांचे में सुधार करने के लिए 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण की मंजूरी दे दी है। परियोजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों के बाजारों और सेवाओं को जोड़ना है। ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों को सभी मौसम मानकों में अपग्रेड किया जाएगा, जो राज्य भर के स्थानीय निवासियों और आर्थिक केंद्रों के बीच संबंधों को बढ़ावा देगा। एडीबी अपने सदस्यों और भागीदारों की सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए ऋण, तकनीकी सहायता, अनुदान, इक्विटी निवेश प्रदान सहायता और प्रदान करके सहायता प्रदान करता है। एडीबी 68 सदस्यों से बना है, जिनमें 49 एशिया और प्रशांत क्षेत्र के सदस्य हैं। So basically Asian Development Bank आपको समझ में आ ही गया होगा कि आ, मतलब फुल फॉर्म से समझ में आ जाता है कि एशिया के कंट्रीज़ इसके मेंबर्स हैं। Most of the countries of are of Asia, और ये जो है एशिया के कंट्रीज़ को क्या करता है, हेल्प करता है उनका बेसिक नेसेसिटीज़ को पूरा करने के लिए और ठीक करने के लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who chaired the Make in India in Defence Industry Round Table in August 2019 in New Delhi? अगस्त 2019 में नई दिल्ली रक्षा औद्योगिक गोलमेज मेक इन इंडिया में अध्यक्षता किसने की? तो ये अध्यक्षता की हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में अगस्त 2019 को रक्षा उद्योग गोलमेज में मेक इन इंडिया की अध्यक्षता की। यह रक्षा उत्पादन विभाग रक्षा मंत्रालय एमओडी द्वारा आयोजित किया गया था। इसका उद्देश्य निवेश को आकर्षित करने, उद्योग की चिंताओं को दूर करना और रक्षा नवविचारों को बढ़ावा देना है। एमओडी यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इस क्षेत्र में एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए भी कई कदम उठाए हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. What was the theme of fourth edition of Women Transforming India Awards? Women Transforming India पुरस्कारों के चौथे संस्करण का विषय क्या था? सो, ये विषय था विमेन एंटरप्रेन्योरशिप। नीति आयोग ने 9 अगस्त 2019 को women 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 transforming India awards का चौथा संस्करण आयोजन की आयोजित किया। 2019 का थीम महिला और उद्यमिता है। व्हाट्सएप ने डब्ल्यूटीआई अवार्ड्स के लिए नीति आयोग के साथ सहयोग किया और पुरस्कार विजेताओं को एक लाख यूएस डॉलर की सहायता राशि प्रदान की।
चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where will be the third renewable investors meet expo will be held? Third renewable energy investors meet and expo कहाँ आयोजित किया जाएगा? सो, ये आयोजित होगा आपका इंडिया में, ठीक है। सो, इंडिया में नई और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय ने भारत में 30 अक्टूबर से 2 नवंबर 2019 तक आयोजित होने वाले तीसरे अक्षय ऊर्जा निवेशों की बैठक के एक्सपो के करंट रेजर समारोह का आयोजन किया। आयोजन के उद्देश्य नवीनीकरण ऊर्जा सह निवेश को आकर्षित करना, भारत के आरआई कहानी को दुनिया के सामने प्रस्तुत करना है। और श्री आर के सिंह केंद्रीय ऊर्जा और नवीन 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 और नवीनीकरण ऊर्जा और कौशल विकास उद्यम राज्य मंत्री हैं। सो, इसके हेड बेसिकली ऊर्जा मंत्री के हेड कौन है? ये आर के सिंह हैं जो कि केंद्रीय ऊर्जा के क्या है मिनिस्टर हैं वहाँ के, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Dash batsman Hashim Amla retired from all international cricket with immediate effect. Dash बल्लेबाज हाशिम अमला ने आम, सभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से तुरंत प्रभाव से संन्यास ले लिया है। तो ये कहाँ के प्लेयर हैं? ये है साउथ अफ्रीकन प्लेयर है, साउथ अफ्रीका की टीम के हैं। दक्षिण अफ्रीका के बल्लेबाज हाशिम अमला ने तत्काल प्रभाव से सभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया। अमला ने अपने 15 साल के लंबे क्रिकेट करियर के बीच 124 टेस्ट, एक सौ इक्यासी एक दिवसीय और 44 टी ट्वेंटी खेले। वो एकमात्र दक्षिण अफ्रीकी है जिन्होंने टेस्ट प्रारूप में तेरह शतक बनाया था। टेस्ट मैच में उन्होंने बैक टू बैक तीन सेंचुरीज बनाई थी, मतलब थ्री, एक सेंचुरी में हंड्रेड रन होते हैं, मतलब थ्री थ्री सेंचुरीज में थ्री हंड्रेड रन, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Which country will host Zimbabwe for a tri nation twenty twenty tournament in September 2019? सितंबर 2019 में त्रिकोणीय दो ट्वेंटी ट्वेंटी टूर्नामेंट के लिए कौन सा देश जिम्मेदार जिम्बाब्वे की मेज़बानी करेगा? सो ये मेज़बानी करने वाला देश बन जाता है बांग्लादेश। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा दक्षिण अफ्रीका को निलंबित किए जाने के बाद बांग्लादेश सितंबर में एक त्रिराष्ट्रीय ट्वेंटी ट्वेंटी टूर्नामेंट के लिए जिम्बाब्वे की मेज़बानी करेगा। आईसीसी ने जुलाई खे, जुलाई में खेल को सरकारी हस्तक्षेप से मुक्त रखने नामक पर रहने वाले जिम्बाब्वे को निलंबित कर दिया था। देश की भागीदारी के लिए बहुराष्ट्रीय जांच में संदेह में डाल दिया गया था। तेरह से चौबीस सितंबर तक होने वाले टूर्नामेंट में अफगानिस्तान जो है वो तीसरी टीम है। तो बेसिकली ट्राई एक्सरसाइज है, तो बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और आपका अफगानिस्तान, ये तीनों है, तीन मतलब ट्राई और ट्राई बेसिकली मैच होने वाला है यहाँ पे। ट्वेंटी ट्वेंटी टूर्नामेंट होगा जिसकी होस्टिंग इस बार बांग्लादेश कर रहा है। So yes guys, that's it for today. Now it's time for question of the day. आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, Pakistan expelled India's ambassador dash after India stripped its portion from the contested Kashmir region of special status. Pakistan ने भारत के राजदूत को निष्कासित कर दिया है जिनका नाम डैश है। भारत द्वारा विशेष दर कब निष्कासित किया? जब भारत द्वारा विशेष दर्जा चुनाव लड़ने वाले कश्मीर क्षेत्र को अपना हिस्सा छीन लिए जाने के बाद।
सो अजय बिसेरिया, गौतम बम्बीवाले, सोहेल महमूद या हर्षवर्धन श्रृंगला, इन चारों में से कोई एक डेफिनेटली आंसर है। आपको क्या करना है, अगर आपको आंसर आता है तो आपको उसको लिख देना है जल्दी से कमेंट सेक्शन में। अगर आंसर नहीं आता है तो कोई बात नहीं है, आप प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, वहाँ पे आपको इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन का आंसर भी मिल जाएगा। साथ ही साथ बहुत सारे और क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। So thank you so much guys for watching. PDF रोज़ की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। और पीडीएफ में जो रेड कलर का ऑप्शन आपको मिलेगा वो होगा आपका आंसर। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी से, शेयर कर दीजिए जल्दी से। और चैनल पर आ चुकी है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, वो है सब पचास सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आज़ादी से रिलेटेड है, इंडिपेंडेंस डे से रिलेटेड है, जो कि एग्जाम में बहुत फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। ठीक है, तो उस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। इसका उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, सो उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से। हमारा ऑनलाइन नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। किसी भी ऑनलाइन क्वेरीज के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। So thank you so much for watching. Stay tuned to current affairs.